नमस्कार, फर्स्ट Bihar Jharkhand देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सना रहमान। देखिए, बिहार में नीतीश सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए आरक्षण के दायरे को बढ़ा दिया। बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह ऐलान किया कि अब बिहार के लोगों को पचहत्तर प्रतिशत जो आरक्षण है वो मिलेगा। पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति को मिलाकर के जो 50 प्रतिशत आरक्षण मिलते थे उसे पैंसठ प्रतिशत किया गया और साथ ही ईडब्ल्यूएस का अगर 10 प्रतिशत जोड़ ले तो टोटल जो 75 प्रतिशत आरक्षण है वो अब बिहार के लोगों को मिलेगा। बता दें आपको कि नीतीश कुमार के इस ऐलान के बाद ही अगले दिन शीतकालीन सत्र के दौरान सदन में जो प्रस्ताव है वो भी पास किया कर लिया गया। बीजेपी ने भी इसका फुल सपोर्ट किया और इसके बाद अब महागठबंधन के जो तमाम नेता है वो काफी गदगद नजर आ रहे हैं। अलग अलग तरीके की जो प्रक्रिया है वो तमाम लोगों की निकलकर सामने आ रही है। ऐसे में आपको बता दें कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की प्रतिक्रिया इस पर अब तक नहीं आई थी। लालू प्रसाद यादव का भी पहला रिएक्शन इस पर देखने को मिला है। आरक्षण के दायरे को बढ़ाने के बाद लालू प्रसाद यादव ने क्या कुछ कहा है, सबसे पहले हम आपको वो बताते हैं। लालू प्रसाद यादव ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि बिहार विधानसभा में आरक्षण संशोधन विधेयक पास होने पर सभी बिहारियों को हार्दिक बधाई। बिहार में अब अनुसूचित जाति या जनजाति, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्गों का आरक्षण दायरा 50 से बढ़ाकर के पैंसठ प्रतिशत कर दिया गया है। ईडब्ल्यूएस आरक्षण को मिलाकर के बिहार में अब कुल पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, जिसके बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने बिहार के तमाम लोगों को इसकी शुभकामनाएं दी हैं, इसकी बधाई दी है। लालू प्रसाद यादव का भी ये कहना है कि अब जिस तरीके से बिहार में जातियों की गिनती कराई गई, ये पता चल गया है कि बिहार में किस जाति के कितने लोग रहते हैं, उनको कितने किस हिसाब से विकास की ज़रूरत है। तो अब बिहार के तमाम लोगों को जो बड़ा फायदा है वो आरक्षण के जरिए, नीतीश सरकार की योजनाओं के जरिए मिलने जा रहा है। तो लालू प्रसाद यादव ने भी ये ट्वीट किया है और ट्वीट करके बिहार के तमाम लोगों को उन्होंने बधाई भी दी है। तो लालू प्रसाद यादव ने साफ तौर पर ट्वीट करते हुए ये लिखा है, उन्होंने बताया कि किस तरीके से बिहार में जो आरक्षण का दायरा है वो बढ़ाया गया है। पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आरक्षण को 50 की जगह पैंसठ प्रतिशत करना और 10 प्रतिशत ईडब्ल्यूएस वाला आरक्षण यानी कि 75 प्रतिशत आरक्षण अब बिहार के लोगों को मिलेगा। इसके बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी तमाम बिहार के लोगों को जो बधाई है वो दी। आपको मालूम है कि ये फैसला जैसे ही सदन के भीतर ये बिल पास कर लिया गया, बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस पर अपना जोरदार भाषण जो है वो भी दिया था और नीतीश कुमार ने बताया था कि किस तरीके से जाति आधारित गणना की रिपोर्ट सामने आने के बाद ये पता चल गया कि किस जाति के कितने लोग जो है वो बिहार में रहते हैं और जिसकी जितनी हिस्सेदार हिस्सेदारी उनकी उतनी भागीदारी वाली बात जो हो रही थी वो यानी कि जिसकी जितनी संख्या उस हिसाब से उनको जो हिस्सेदारी है, जो भागीदारी है वो मिलनी चाहिए। ऐसे में नीतीश सरकार की मंशा भी यही थी। हमेशा से ही नीतीश सरकार ये कहती हुई आ रही थी कि हमारा, हमारी मंशा जो है बिहार में जातियों की गिनती कराने के पीछे ये है कि हम उनकी गिनती, उनकी जनसंख्या के हिसाब से हम उनका विकास कर सकें। और बड़ा फैसला नीतीश सरकार की तरफ से लिया गया कि आरक्षण के दायरे को बढ़ा दिया गया। अब लालू प्रसाद यादव ने भी अपने जो पहला रिएक्शन आप कह सकते हैं वो इस पर दिया। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करके तमाम बिहार के लोगों को इसकी बधाई दी है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए, तमाम बड़े अपडेट्स के लिए आप फर्स्ट बिहार झारखंड के साथ बने रहिए। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन 6 के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम 7 बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.